दोस्तों, आप देख रहे हैं D latest info YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के कोर्ट केस को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है, आज 13 March है और जो आपके Exam है वो 16 तारीख से शुरू है। सभी के मैक्सिमम एडमिट कार्ड जो है दोस्तों निकल चुके होंगे, सभी के एडमिट कार्ड जो है सभी ने डाउनलोड कर लिए होंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बीच में ये देखने को मिल रहा है कि कोर्ट केस हमें देखने को मिल रहा है कि 13 March को क्या Exam होगा, Exam का ऑर्डर आएगा या फिर Stay का ऑर्डर आएगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कंफर्म कर दूँ कि जो JKSSB के चेयरमैन थे उन्होंने तो बोला था कि जो एपटेक कंपनी है वो ब्लैक लिस्टिंग पीरियड से बाहर आ चुकी है, तो इसलिए Exam आपके कंडक्ट करवाए जाएंगे। लेकिन स्टूडेंट्स जो अवेयर थे इस चीज़ से कि क्यों ये ब्लैक लिस्ट कंपनी को बार बार जो है बुलाया जा रहा है हमें Exam कंडक्ट करने के लिए, आप किसी और कंपनी से भी जो है Exam कंडक्ट करवा सकते हैं या फिर OMR बेस्ड कोई कंपनी बुला सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आज की मैं आपको कॉस्ट लिस्ट बताऊंगा जो आपकी हाई कोर्ट की होती है, और यहाँ पे Exam या फिर Stay ये पूरा दोस्तों यहाँ पे आज कंफर्म देखने को मिलेगा। आज है 13 March और आज ही आपकी यहाँ पे कोर्ट केस जो है हियरिंग है वो होने वाली है। चलिए मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं list of cases to heard on Monday thirteen of March two thousand twenty three। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और चलिए ये पूरी केसेस की लिस्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं। Serial नंबर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आपका फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का जो यहाँ कहाँ पे लिस्टेड है, तो यहीं पे दोस्तों चलिए मैं आप यहाँ पे बता देता हूँ। ये Serial नंबर आप देख पा रहे होंगे one forty six, one forty six serial number है जम्मू। यहाँ पे देख सकते हैं क्वॉशिंग, क्वॉशिंग ऑफ एडवर्टीजमेंट है। और यहाँ पे अरुण गुप्ता एंड अदर्स जो आपके यहाँ पे एडवोकेट वगैरह है जिन, जिन्होंने यहाँ पे कोर्ट केस किया है और उस किसके खिलाफ किया है, फाइनेंस डिपार्टमेंट, मतलब फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट जो है फाइनेंस डिपार्टमेंट के अंदर आता है। तो यहाँ पे फाइनेंस डिपार्टमेंट एंड अदर्स, तो यहाँ पे देख सकते हो रोहित वर्मा, राजेश थापा, सुजेश मगोत्रा, ये आप देख सकते हो। मेनली आपको यहाँ पे 146 Serial नंबर यहाँ पे याद रखना, क्योंकि हाई कोर्ट में जब आ, मतलब केसेस वगैरह चल रहे होते हैं तो यहाँ पे Serial नंबर ही हमें शो होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यही आज जो है इसकी कोर्ट केस की हियरिंग होने वाली है। और यहाँ पे आज आपको देखने को मिल जाएगा कि इसका Exam लिया जाएगा या इस पे जो है Stay ऑर्डर निकल के सामने आएगा। अभी फ़िलहाल आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और ये मैंने आपको पूरा बता दिया कि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स बोल रहे थे कि आज नहीं है इसकी हियरिंग, तो यहाँ पे मैंने आपको ये पूरी लिस्ट कॉस्ट लिस्ट निकाल के दोस्तों बता दी है। बाकी आप अपनी राय क्या, मतलब आप क्या सोचते हैं इसका Exam होना चाहिए, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ जो स्टूडेंट्स हैं वो तो चाहते हैं कि Exam ना हो और कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो चाहते हैं कि Exam हो जाए। अब आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आगे इसके निकल के सामने आएगा, आज जो भी फैसला आएगा वो सभी का अपडेट आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगा। और भी JKSSB से जुड़े अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों बस यही था हमारा आज का वीडियो।